Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 29 January 2023 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये वीडियो आज थोड़ा सा लेट हो गया संडे की वजह से। तो पहली न्यूज़ है, मुरैना के आकाश में टकराए सुखोई और मिराज। देखिए, ग्वालियर स्थित वायुसेना के महाराजपुरा एयरबेस से प्रशिक्षण के लिए दो विमान उड़े थे। एक था लड़ाकू विमान जो सेना की अग्रिम पंक्ति में रहता है, मिराज 2000 जिसे वज्र बोला जाता है, और सुखोई थर्टी। तो ये प्रशिक्षण के दौरान मुरैना के आकाश में आपस में टकरा गए और आग के गोलों में तब्दील हो गए। जो मिराज विमान था उसके pilot commander, wing commander Hanumant Rao की मौत हो गई। आपको पता होना चाहिए कि मिराज जो है वो उसमें एक ही पायलट होता है। वहीं सुखोई में दो पायलट होते हैं। दोनों pilot squadron leader Vijay Patil व स्क्वाड्रन लीडर मिधुल पीएम ये विमान गिरने से पहले ही पैरासूट के माध्यम से बाहर कूद गए। दोनों के पैरासूट जो हैं वो मुरैना के पहाड़गढ़ के जंगलों में लैंड हुए कह सकते हैं आप, और पेड़ों में उलझ गए, जिसकी वजह से ये लोग घायल हो गए। और इसकी आधिकारिक पुष्टि वायुसेना ने खुद करी है। एयरबेस से शनिवार सुबह लगभग साढ़े नौ बजे इन्होंने दोनों लड़ाकू विमानों ने ट्रेनिंग के लिए routing operation flight training mission के तहत एक उड़ान भरी और सुखोई विमान में दो पायलट थे, जबकि मिराज में एक, जैसा मैंने आपको बताया। उड़ान भरने के आधा घंटे के बाद दोनों विमान मुरैना ज़िले के पहाड़गढ़ में आकाश में दुर्घटनाग्रस्त हो गए और जो मुरैना के जो पायलट थे उनका जो शव है वो छत विछत पाया गया और इस पर जो हमारे रक्षा मंत्री हैं उन्होंने भी संज्ञान लिया और इस पर खेद जताया है। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है कि ट्विटर, फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म के खिलाफ कर सकेंगे अब हम लोग शिकायत। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम जैसी बड़ी इंटरनेट कंपनियों के खिलाफ उपयोगकर्ताओं की शिकायतों के निपटारे के लिए एक पैनल बना दिया गया है। सरकार ने शिकायत अपीलीय समितियों यानी कि जीएसी का गठन कर दिया है। ये समितियाँ 1 मार्च से अपना कार्य करना शुरू कर देंगी। केंद्र सरकार ने अक्टूबर में जो सूचना प्रौद्योगिकी यानी कि आईटी नियम 2021 में संशोधन किया था, उसके तहत शुक्रवार को तीन शिकायतें अपीलीय समितियों को अधिसूचित कर दिया गया है। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय ने शनिवार को इसको लेकर एक बयान जारी किया था और इंटरनेट मीडिया कंपनियों के अनुरोध और तकनीकी जरूरतों को देखते हुए शिकायत अपीलीय समितियों को काम करने शुरू करने के लिए यानी कि जो एक महीने का समय और दिया है। प्रत्येक समिति में एक अध्यक्ष और दो पूर्णकालिक सदस्य होंगे। इनका कार्यकाल पद ग्रहण करने से तीन साल तक काउंट किया जाएगा। इनका चयन कैसे होगा? इनका चयन विभिन्न सरकारी विभागों और उद्योग जगत के वरिष्ठ सेवानिवृत्त अधिकारियों से में से किया जाएगा। और अगर हम बात करें बयान की तो जीएसी समग्र नीति और कानून ढांचे का एक महत्वपूर्ण हिस्सा भी होगा।
नेक्स्ट है कि मुगल गार्डन का नाम अब चेंज कर दिया गया है और इसे अमृत उद्यान के नाम से जाना जाएगा। अभी तक इसे मुगल गार्डन माना जाना जाता था और इसके साथ ही herbal garden, bonsai garden, central lawn, long garden और सर्कुलर गार्डन भी अमृत गार्डन या अमृत उद्यान के नाम से जाने जाएँगे। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत ये नाम चेंज किया गया है और इस चेंजमेंट को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्वागत किया है इस चेंजमेंट का। और ये जो उत्सव है ये रविवार को शुरू हो गया, औपचारिक रूप से उद्घाटन कर दिया गया और मंगलवार सुबह 10 बजे से यह आम जनता के लिए खोला जाएगा, जो 26 मार्च तक ओपन रहेगा। 28 मार्च से 31 मार्च, पहले तो आम जनता के लिए 28 मार्च तक ओपन, सॉरी 26 मार्च तक ओपन रहेगा और उसके बाद फिर 28 मार्च से 31 मार्च तक विशेष श्रेणी के लोगों के लिए इसको ओपन किया जाएगा। 28 मार्च को किसान इस उद्यान को देखने के लिए बुलाए जाएँगे, जबकि 29 मार्च को दिव्यांग, 30 मार्च को रक्षा बल, अर्धसैनिक बल और पुलिस कर्मियों के लिए ये ओपन किया जाएगा। 31 मार्च को सेल्फ हेल्प ग्रुप की महिलाएँ और आदिवासी महिलाएँ आमंत्रित की जाएँगी। नागरिक पहले से ही इसका ऑनलाइन से लेकर ऑफलाइन टिकट ले सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। बजट में स्वदेशी अभियान को और विस्तार देगा रेलवे। देखिए, अगला जो बजट पेश होने वाला है उसमें रेलवे का जो जोर है, यानी कि पूरी कोशिश है, वो मेक इन इंडिया पर ज्यादा रहने वाला है। अगले सात वर्षों के दौरान रेलवे के पूरी तरह कायांतरण की तैयारी, यानी कि पूरा इसको चेंज करने की तैयारी है। इसके तहत ही जितनी भी पुरानी पटरियां हो गई हैं उनको चेंज किया जा रहा है ताकि जो पुरानी ट्रेनें हैं उनकी स्पीड बढ़ाई जा सके। और ट्रेन में, देश में ट्रेन से प्रतिदिन ढाई से तीन करोड़ लोग सफर करते हैं। उन्हें सुरक्षित और समय से गंतव्य तक पहुंचाने के लिए स्टेशनों का पुनर्निर्माण, साफ सफाई, सुविधाजनक एवं सुरक्षित ट्रेनों का निर्माण किया जा रहा है। स्वदेश, स्वदेशी निर्माण को भी गति देने के लिए रेलवे बोर्ड ने बजट पूर्व मीटिंग के बाद वित्त मंत्रालय से 25 से 30 प्रतिशत अधिक फंड की मांग की है और माना जा रहा है कि रेलवे को लगभग 2 लाख करोड़ की राशि मिल सकती है। और अनुमान यह भी जताया जा रहा है कि मेक इन इंडिया अभियान को आगे बढ़ाने के लिए रेलवे बजट में 20 प्रतिशत की, यानी कि 20 परसेंट की वृद्धि की जा सकती है। देखिए, कोलेजियम नीति पर जो कानून मंत्री हैं किरण रिजिजू और जो सुप्रीम कोर्ट के बीच तकरार चल रही है वो अब खुलकर सामने आ रही है और उसमें यह बताया गया है कि कोलेजियम की सिफारिशों को रोके रखना लोकतंत्र के लिए घातक है और ये स्टेटमेंट दिया है मुख्य न्यायाधीश ने।
सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित कोलेजियम प्रणाली को लेकर न्यायपालिका व केंद्र के बीच विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। रिटायर्ड जस्टिस रोहिंटन फली नरीमन ने एक कार्यक्रम में भी ये बात बोली कि जिस तरीके से कानून मंत्री किरण रिजिजू को का बयान आता है, उसको उन्होंने निशाने पर लिया और कहा कि न्यायपालिका पर कानून मंत्री की सार्वजनिक टिप्पणी न्यायपालिका की आलोचना है। उन्होंने रिजिजू को याद दिलाया कि अदालत के फैसले को स्वीकार करना उनका कर्तव्य है, चाहे वो सही हो या गलत। साथ ही ये भी कहा कि कोलेजियम द्वारा अनुसं-, अनुशंसित न्यायाधीशों के नाम पर फैसला लेना नहीं लेना लोकतंत्र के लिए घातक है, यानी कि सरकार कहीं ना कहीं अपने चहेतों को सुप्रीम कोर्ट में या फिर हाई कोर्ट में प्रवेश कराना चाहती है। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। कोलेजियम नीति को लेकर जो हम न्यूज डिस्कस कर रहे थे उसी को यहाँ पर आगे फॉरवर्ड किया गया है, तो इसको हम ड्रॉप करेंगे और इस न्यूज को देखते हैं जिसमें यह बताया गया है कि इस वर्ष भारतीयों को रिकॉर्ड संख्या में वीजा जारी करेगा अमेरिकी दूतावास। भारत में अमेरिकी दूतावास और इसके वाणिज्यिक दूतावासों ने इस वर्ष भारतीयों के लिए रिकॉर्ड संख्या में वीजा जारी करने की योजना बनाई है। वीजा की करीब करीब हर श्रेणी में बड़ी संख्या में आवेदन लंबित होने के मुद्दे पर मुंबई में अमेरिकी महावाणिज्य दूत जॉन ब्लार्ड ने उक्त टिप्पणी की है, यानी कि ये सारी बातें बोली हैं। फिलहाल वर्क वीजा के लिए आवेदन करने वाले जितने भी भारतीय हैं उनकी प्रतीक्षा अवधि 60 से 280 दिन के बीच है, यानी कि अगर आज अप्लाई आप कर देते हैं तो आपको दो महीने लग सकता है या फिर उससे ज़्यादा भी लग सकता है। जबकि यात्री वीजा के लिए यह अवधि एक से डेढ़ साल है। विदेश मंत्रालय ने कई मौकों पर अमेरिकी अधिकारियों के साथ वीजा संबंधी मामलों में देरी का मुद्दा उठाया है। चलिए नेक्स्ट न्यूज है, भारत के लिए एकता का मंत्र भव्यता हासिल करने का एकमात्र तरीका, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को कहा कि किसी न किसी बहाने देश में लोगों के बीच मतभेद पैदा करने की कोशिश होती रहती है, लेकिन इस तरह के प्रयास कभी सफल नहीं होते हैं। और उन्होंने जो ये स्टेटमेंट दिया है वो दिल्ली छावनी के करियप्पा मैदान में एनसीसी की रैली को संबोधित करते हुए बोला है। उन्होंने बोला है कि भारत की सफलता का एक मूल मंत्र है एकता। उन्होंने भांति-भांति की बातें भी बोली और उन्होंने ये भी बोला कि समय-समय पर जिस तरीके से बयान जो आते हैं देश के खिलाफ या फिर सेना के खिलाफ, वो भारत के लोकतंत्र के लिए या सैन्य शक्ति के लिए उचित नहीं है। गणतंत्र दिवस समारोह में भाग लेने वाले एनसीसी कैडेटों को कैडेटों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात बोली है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं।
सच्चाई यही है कि भारत नहीं चुन सकता अपने पड़ोसी। विदेश मंत्री जो है एस जयशंकर, उन्होंने शनिवार को कहा कि जिस तरह पांडव अपने संबंधियों का चयन नहीं कर पाए थे, उसी तरह भारत भी अपने पड़ोसियों का चयन नहीं कर सकता। हमारे लिए यही सच्चाई है। स्वाभाविक रूप से हम उम्मीद करते हैं कि अच्छी भावना बनी रहे। जयशंकर ने एक सवाल के जवाब में ये बातें बोली हैं। उनसे जब पूछा गया कि एक पड़ोसी और कपटी देश जो नाभिकीय शक्ति भी है, हमारे लिए एक संपत्ति है या बोझ, जयशंकर ने अपनी अंग्रेजी जो पुस्तक है the India way strategy for the uncertain world, देखिए बुक इंपॉर्टेंट हो गई है ये, के विमोचन के लिए पुणे में थे, जिसका मराठी में भारत मार्ग के नाम से अनुवाद किया गया है। जयशंकर की पुस्तक में मराठी में अनुवाद का विमोचन महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने किया और इस अवसर पर फडणवीस ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बिना किसी दबाव में आए मजबूत विदेश नीति बनाई गई है एस जयशंकर द्वारा। जयशंकर ने कहा कि भारत ने पिछले आठ नौ वर्षों में बहुत बड़ा परिवर्तन देखा है और आत्मनिर्भर बनने के बाद देश एक अग्रणी शक्ति होगा। अब इसमें, इस न्यूज में सबसे इंपॉर्टेंट ये बुक हो गई है। इस बुक को आप जरूर नोट करिएगा और लर्न करिएगा। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है बिजनेस पेज से, जिसमें हम पहली न्यूज ले रहे हैं हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट, जिसके बाद अदानी समूह की जो वैल्यू है, मार्केट प्राइस जो है वो 4.71 लाख करोड़ रुपए कम हो गई है। क्योंकि शुक्रवार को जब मार्केट एकदम से टूटा तो उसका सारा जो दारोमदार था वो अदानी ग्रुप की वजह से था, जिसमें Adani energy, Adani Greens, Adani enterprises, इन सबके शेयर बहुत ही औंधे मुंह गिर गए। लगभग 20 परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली है। उसमें जो अदानी इंटरप्राइजेस का एफपीओ आने वाला था उसको भी सिर्फ एक परसेंट सब्सक्राइबर मिले। अब ये एफपीओ क्या होता है? देखिए आईपीओ तो आपने सुना होगा। आईपीओ मतलब होता है जब कंपनी शेयर मार्केट में अपने शेयर लोगों के लिए जारी करती है, यानी उसे कोई भी खरीद सकता है, उसको वो पहली बार जब जारी करती है उसको बोलते हैं आईपीओ। जब दूसरी बार जारी किया जाता है फिर से कुछ शेयर को, उसको बोला जाता है एफपीओ। तो एफपीओ जारी किया गया था, उसमें एक परसेंट के ही सब्सक्राइबर मिले। हालांकि जो डेट है वो इकतीस जनवरी लास्ट डेट है। और अदानी ग्रुप ने इस पर कानूनी लड़ाई लड़ने की भी बात बोली है और ये बोला है कि अमेरिकी वित्तीय शोध फर्म जो है हिंडनबर्ग रिसर्च की जो रिपोर्ट है वो उसको नकार दिया है इन्होंने पूरी तरीके से। और अदानी समूह ने कहा है कि हिंडनबर्ग रिसर्च की ओर से जारी धोखाधड़ी संबंधी रिपोर्ट के दावों में कोई भी सच्चाई नहीं है। शेयर बाजार को दी गई जानकारी में समूह ने कहा कि अदानी पोर्टफोलियो में शामिल सूचीबद्ध नौ कंपनियों में से आठ का ऑडिट छह बड़ी फर्मों में से एक द्वारा किया जाता है। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं।
नेक्स्ट न्यूज़ है, स्टार्टअप इकोसिस्टम की मजबूती के लिए बने अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क। देखिए, केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री जो हैं पीयूष गोयल, उन्होंने शनिवार को वैश्विक स्टार्टअप इको सिस्टम की मजबूती के लिए परामर्शदाताओं, निवेशकों और उद्यमियों का अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क तैयार करने की वकालत की है। उन्होंने स्टार्टअप्स की सफलता के लिए सेंस यानी शेयर, शोध, पालन पोषण, सेवा और सशक्ति का मंत्र दिया है। जी ट्वेंटी के स्टार्टअप ट्वेंटी सहभागिता समूह की हैदराबाद में आयोजित बैठक में वीडियो संदेश गोयल ने देते हुए ये बात बोली है। नेक्स्ट पेज है इंटरनेशनल पेज। इंटरनेशनल पेज में पहली न्यूज है कि प्रचंड के नेतृत्व में सरकार गठन के बाद नेपाल में चीन की गतिविधियाँ बढ़ी हैं। नेपाल में जो पुष्प कमल दहल प्रचंड प्रधानमंत्री बने हैं, उसके बाद से चीन की गतिविधियाँ वहाँ पर बढ़ गई हैं और चीन रणनीतिक के तहत दक्षिण एशिया में प्रभुत्व स्थापित करने के लिए नेपाल का इस्तेमाल कर सकता है। और प्रचंड सरकार के गठन के तुरंत बाद यानी कि 27 दिसंबर 2022 को काठमांडू केरुंग रेलवे का विस्तार अध्ययन करने के लिए चीनी विशेषज्ञ टीम नेपाल पहुँची। केरुंग काठमांडू रेलवे नेपाल में चीन के बीआरआई के तहत नौ परियोजनाओं में से एक है। भले ही प्रचंड के नेतृत्व में नेतृत्व वाली कम्युनिस्ट सरकार आर्थिक समृद्धि के लिए बीजिंग के संपर्क या समर्थन को लेकर उत्साहित है, लेकिन विशेषज्ञ और वरिष्ठ अर्थशास्त्री चिंतित हैं कि बड़े पैमाने पर परियोजनाओं के क्रियान्वयन से नेपाल श्रीलंका की तरह कर्ज में, कर्ज के जाल में फंस सकता है। नेक्स्ट न्यूज है, रिपब्लिकन पार्टी प्रमुख के चुनाव में हरमीत ढिल्लो की हार। अमेरिका में भारतवंशी अटॉर्नी हरमीत ढिल्लो को रिपब्लिकन पार्टी के प्रमुख के चुनाव में हार का सामना करना पड़ा है। रिपब्लिकन नेशनल कमेटी के चेयरमैन पद पर रोना मैकडेनियल दोबारा चुनी गई हैं। कैलिफोर्निया रिपब्लिकन पार्टी की पूर्व सह अध्यक्ष चौवन वर्षीय हरमीत ने मैकडेनियल को चुनौती दी थी। मैकडेनियल को 2016 में पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने आरएनसी चेयरमैन बनाया था। तो ये आज का यानी 29 जनवरी 2023 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।